आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न फास्फीन बनाने की प्रयोगशाला विधि का नामांकित चित्र बनाइए तथा रासायनिक समीकरण दीजिए। ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, चित्र बना लेते हैं। ठीक है, देखिए इस तरह ये है फास्फीन बनाने का चित्र। ठीक है, अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए होता क्या है, इसमें क्या होता है, प्रयोगशाला में फास्फीन गैस देखिए कैसे बनती है। यहाँ पर कैसा वातावरण लेते हैं, अक्रिय वातावरण लेते हैं। ठीक है, तो प्रयोगशाला में फास्फीन गैस वायु की अनुपस्थिति में सफेद फास्फोरस को सांद्र कास्टिक सोडा, ठीक, का सांद्र कास्टिक सोडा विलयन के साथ क्या करते हैं, गर्म कर देते हैं, तब हमारा फास्फीन बन जाता है। ठीक, यहाँ पर हमने क्या ले लिया, P4 और कास्टिक सोडा ले लिया, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड ले लिया। रासायनिक नाम कास्टिक सोडा का NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, इसका विलयन लिया है हमने। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा H2O, जल ले लिया। ठीक है, तो इनको क्या करते हैं, इनको गर्म करते हैं। ठीक, वातावरण कैसा रहता है, अक्रिय वातावरण रहता है, तब यहाँ पर आपका बन जाता है फॉस्फीन PS3, यही है फॉस्फीन। ठीक है, और साथ में क्या बनता है, साथ में यहाँ पर साइड प्रोडक्ट बनेगा NaH2PO2, इसका नाम क्या है, सोडियम हाइपोफॉस्फाइट। ठीक है, ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर फॉस्फीन बन जाता है। अब इसको हम बराबर कर देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा थ्री NaOH, ठीक, यहाँ पर आ जाएगा थ्री एच टू ओ और यहाँ पर three N A H two P O two. ठीक है, देखिए होता क्या है, जैसे यहाँ पर क्या जा रहा है, नामांकित चित्र बताइए तथा रासायनिक समीकरण दीजिए। ये रासायनिक समीकरण हो गया, ये चित्र हो गया, जरा एक बार समझ लेते हैं चित्र को। ठीक, होता क्या है, प्रयोगशाला में फॉस्फीन गैस बनाने के लिए ये जो चित्र दिया गया है, इस तरह से उपकर, इसमें जो उपकरण लिया गया है ऐसे ही उपकरण लेते हैं। जैसे ये फ्लास्क ले लेते हैं हम, ये वाला फ्लास्क ले लेते हैं और इसमें हम क्या रख लेते हैं, इसमें कास्टिक सोडा का तीस प्रतिशत विलयन ले लेते हैं और सफेद फास्फोरस क्या करते हैं, और सफेद फास्फोरस के कुछ टुकड़े इसमें डाल देते हैं। ठीक, ये देखिए NaOH का सोल्यूशन ले लिया है और व्हाइट फास्फोरस ये लिखा, ये कुछ टुकड़े नीचे डाले हैं। ठीक है, इनर्ट एटमॉस्फेयर है, ठीक है, वायु नहीं जा पा रहा है। ठीक, और फिर क्या होता है, फ्लास्क में कोल गैस डालते हैं, यहाँ से कोल गैस जा रही है। ठीक, कोल गैस डालते हैं फ्लास्क में, कोल गैस प्रवाहित जब करते हैं तो जिससे उसमें उपस्थित वायु जो होती है वो बाहर निकल जाती, तो अक्रिय वातावरण हो जाता है। ठीक है, कैसा वातावरण हो जाता है, अक्रिय वातावरण तब हो जाता है। ठीक है, और फिर क्या होता है, अभिक्रिया होती है और यहाँ से फॉस्फीन गैस हमारी यहाँ फास्फीन गैस बनती है, फास्फीन गैस यहाँ पर बन जाती है, ठीक। और जल में डूबी हुई जो हमारी निकास नली है के है उससे गैस के बुलबुले निकलते हैं। गैस का प्रत्येक बुलबुला जल से बाहर वायु में आता है और चमकीली प्रकाश के साथ स्वतः प्रज्वलित हो जाता है और सफेद धुआं देता है इस तरह से, ठीक है। ये सफेद धुआं क्या दे रहा है, एक अशुद्धि बन रही थी P2H4 जब फॉस्फीन बन रहा था, तो ये जैसे ही वायु संपर्क में आएगा वो क्या बनाने लगेगा, HPO3 मेटाफॉस्फोरिक अम्ल, ठीक है। तो उसी का ये धुआं है, समझ गए। तो सफेद धुआं मेटाफॉस्फोरिक अम्ल का होता है ये, ठीक है। तो इस तरह से फॉस्फीन को बनाया जाता है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।